गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम geography का लेसन नंबर फाइव स्टार्ट करेंगे, Forest and Wildlife. ठीक है, तो Forest का आपको, Forest का मीनिंग तो आपको पता होगा। हम कहेंगे कि Forest, हम कहेंगे कि ऐसे environmental conditions according to latitude, longitude और टोपोग्राफी, हम कहेंगे ऐसे एनवायरमेंटल कंडीशंस जिसमें कि बहुत सारे plants, bushes, shrubs, grass, creepers, ठीक है, ये सारे जहाँ पर पाए जाएं तो हम उनको कहते हैं Forest. समझ आ गया आपको Forest क्या होते हैं? ठीक है, अब Wildlife, Wildlife जैसे को जो टॉपिक का जो मीनिंग है वही मैं समझा रही हूँ, जो हमारा लेसन है forest and Wildlife. Wildlife क्या आपको पता है, जिसमें बहुत सारे जानवर जो होते हैं, हम कहेंगे एनिमल लाइफ जो एक पर्टिकुलर एरिया में जो होती है, आ, पाए जाते हैं, आ, और जो जिनको हम डोमेस्टिकेट नहीं करते हैं, पालते नहीं हैं, तो वो आ गया हमारे Wildlife में। तो Forest and Wildlife का जो एक बहुत ही हम कहेंगे एक मजबूत जो है वो कनेक्शन है आपस में। ठीक है, तो ये लेसन का जो आपको मीनिंग है वो क्लियर हो गया कि Forest क्या होते हैं और Wildlife से हम क्या समझते हैं। ठीक है, अब, अब हमने देखा कि Forest क्या होते हैं। ठीक है, तो अब Forest की तो आपको पता है कि Forest की कितनी इंपॉर्टेंस है। डिफरेंट तरह के जो है Forest जो हमारे इंडिया में पाए जाते हैं, जैसे ट्रॉपिकल एवरग्रीन Forest हैं, ट्रॉपिकल डेसिडिशियस Forest हैं, थॉर्न Forest हैं, मैंग्रोव Forest हैं, माउंटेन वेजिटेशन है। ये डिफरेंट तरीके के जो हैं क्या पाए जाते हैं, डिफरेंट तरीके के, अ, Forest जो है हम कहेंगे वेजिटेशन जो है वो मिलती हैं। अब कौन सी एरिया में कौन से जो है Forest पाई जाएंगी या कौन सी वेजिटेशन मिलेगी। वेजिटेशन का मतलब क्या हो गया, प्लांट लाइफ जो कि एक हम कहेंगे एक एरिया में ग्रो होती है, नेचुरली ग्रो होती है, उसमें इंसान का कोई इंटरवेंशन नहीं होता है कि उसको पानी देना है, सनलाइट चाहिए उसको, ठीक है, इस तरह का इंटरवेंशन नहीं होता है। तो हम कहेंगे पर्टिकुलर एरिया में जब कोई प्लांट, प्लांट लाइफ जो ग्रो करती है, नेचुरली ग्रो करती है विदाउट the human intervention, उसको हम कहते हैं नेचुरल वेजिटेशन। ठीक है, अब जो नेचुरल, अब Forest में क्या होता है, Forest में नेचुरल वेजिटेशन ही है। नेचुरल वेजिटेशन में क्या हो गया, plants, bushes, shrubs, grass, creepers जो भी ये ग्रो होते हैं एक एनवायरमेंटल कंडीशंस में, वही नेचुरल वेजिटेशन है। अब इनको कौन से फैक्टर्स जो हैं जो इन्फ्लुएंस करते हैं, हम कहेंगे डिफरेंट तरह की वेजिटेशन जो है, आ, मतलब अलग-अलग जगह में मिलती है, उसका क्या कारण है, उसका कारण हम कहेंगे कौन से फैक्टर्स हैं जो उसको इन्फ्लुएंस करते हैं, वो हो गया जैसे हमारा टेम्परेचर है, ठीक है, रेनफॉल है, जहाँ पे टेम्परेचर कम होगा, आ, सर्दी ज़्यादा होगी, टेम्परेचर कम होगा, तो वहाँ की वेजिटेशन जो है नेचुरल वेजिटेशन या हम कहेंगे जहाँ वहाँ पर जो Forest पाए जाएंगे वो डिफरेंट तरीके के होंगे। ठीक है, जिस तरह से रेनफॉल जो है इफेक्ट करती है उनकी ग्रोथ में, सनलाइट जो है इफेक्ट करती है, वहाँ की मिट्टी जो है इफेक्ट करती है, और height above the sea level की समुद्र तल से वो जगह जो है कितनी दूर है। तो ये सब डिफरेंट फैक्टर्स हैं जो कहीं की भी वेजिटेशन को क्या करती है, इन्फ्लुएंस करती है।
ठीक है, समझ आ गई आपको। अब हम कहेंगे कि बायोस्फीयर रिजर्व्स क्या होते हैं, तो हम कहेंगे बायोस्फीयर रिजर्व्स जो हैं वो हम कहेंगे ये लार्ज इकोसिस्टम है, ठीक है, जो कि एक प्रोटेक्टेड नेचुरल एरियाज होते हैं। प्रोटेक्टेड क्या होते हैं? नेचुरल एरियाज होते हैं, जिसमें डिफरेंट तरह के हम कहेंगे फ्लोरा और फ्यूना जो है वो पाए जाते हैं, उनको प्रोटेक्ट किया जाता है, ठीक है। These preserve plants and animals in their systems, तो उनको हम कहेंगे बायोस्फीयर रिजर्व्स। क्या कहेंगे उनको? बायोस्फीयर रिजर्व्स कहेंगे, ठीक है। तो बायोस्फीयर रिजर्व समझा, biosphere reserve is a reserved area for the preservation and the protection of the flora and fauna, ठीक है। Flora means plants and fauna means animals. तो प्लांट स्पीसीज और एनिमल स्पीसीज को बचा बचा रखने की जगह, उनको बचाने की जगह, मतलब उनको वहाँ पर कोई इंटरवेंशन ना हो किसी तरीके की, जो अगर फ्यूना है, एनिमल्स हैं, एनिमल स्पीसीज हैं, तो वो आराम से जो है उस जगह पर घूम सके, उनकी कोई हंटिंग ना हो, उनको कोई मार ना सके, और इसी तरह से उनको प्रिजर्व किया जाए। इसी तरह से जो प्लांट्स हैं जिसको हम कहते हैं फ्लोरा, ठीक है ना, तो प्लांट स्पीसीज जो है वो ग्रो हो रही हैं डिफरेंट तरीके की, अपनी ही आ, उसमें हम कहेंगे अपने ही उनको कोई शेप नहीं देता है, अपने ही जैसे नेचुरल तरीके से वो ग्रो करी, हम कहेंगे सिंपली द ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं होता है। तो ऐसी एरियाज को हम कहते हैं बायोस्फीयर एरियाज। क्या कहते हैं उनको? बायोस्फीयर एरियाज। तो इस बायोस्फीयर एरिया की बहुत ज़्यादा जो है इम्पोर्टेंस भी है, ठीक है। अब हम देखेंगे, अब हमने जब ये समझ लिया कि Forest क्या होते हैं, नेचुरल वेजिटेशन क्या है, बायोस्फीयर जो एरियाज या what is biosphere देख लिया, फिर कौन से फैक्टर्स जो हैं इन्फ्लुएंस करते हैं फ्लोरा के लिए, प्लांट स्पीसीज के लिए, कि वहाँ पर किस तरह की जो है फ्लोरा एंड फ्यूना मिलेगा, वो भी हमने डिस्कस कर लिया। तो हमने देख लिया कि कितनी इंपॉर्टेंस है किसकी, किसकी प्लांट प्लांट्स की कितनी इंपॉर्टेंस है, Forest की कितनी इंपॉर्टेंस है। Forest की इंपॉर्टेंस तो आप समझते हुई है कि Forest की क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है ना। तो Forest की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस हम कहेंगे हमारी लाइफ में जो है, Forest के बिना जो हम कहेंगे कि हमारा जो है लाइफ ही जो है वो इम्पॉसिबल है, ठीक है ना। तो हमें ये ऑक्सीजन देते हैं, ठीक है। फिर उसके अलावा हेल्दी लाइफ जो है हमारी होती है Forest के कारण ही, स्पीसीज ऑफ डिफरेंट काइंड डेवलप जो Forest में ही होती है, ठीक है। तो हम कहेंगे कि हमारा Forest जो है वो हमारे एक इंटीग्रल पार्ट है, किसका, एक बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है हमारे ह्यूमन कल्चर के, ह्यूमन लाइफ के। तो Forest के बिना हम कहेंगे हमारे जो लाइफ है भी इम्पॉसिबल है। तो हम कहेंगे forest maintain the life support system, ठीक है। All forms of life, human, animal, plants depend upon this. Forest maintain the stability and maintenance of ecological system. ये मैंने आपको समझाया ना अभी किस तरह से Forest जो है मेंटेन करते हैं इकोलॉजिकल सिस्टम को। और उसके अलावा सबसे बड़ी चीज़ जो है, जो आज ह्यूमन लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट जो चीज़ है कि they are provider of the oxygen air को ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं और उसके अलावा जो है वो एयर को प्यूरिफाई करते हैं। क्या करते हैं? एयर को प्यूरिफाई करते हैं। तो इस तरह से हम कहेंगे कि इम्पोर्टेंट जो Forest है Forest का हमारी लाइफ में बहुत ज़्यादा ही क्या है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है हमारे। अब जब इतनी इंपॉर्टेंस है Forest की तो हम देखेंगे कि हम उनको कैसे कंजर्व करें। उनको हम क्या करें, उनको कंजर्व कैसे किया। आजकल आपको पता है Forest जो है कितना डिफॉरेस्टेशन कितना हो रहा है, जो है प्लांट्स को है हम काट रहे हैं, पेड़ जो लगे हैं उन जंगलों को साफ कर रहे हैं, वो क्यों? अपनी अपनी हम कहेंगे हमारी नीड के कारण। हमने वहाँ मकान बनाने, हमने रेलवेज बिछानी है, हमने डैम्स बनाने हैं, तो हम क्या करते हैं Forest को लगातार काटते जा रहे हैं। तो इससे हमारे Forest जो है उनका एरिया भी कम हो रहा है और हम कहेंगे कि हमारा जो एक स्टेबिलिटी है, मेंटेनेंस है इकोलॉजिकल सिस्टम का, वो मेंटेन नहीं हो पा रही है, वो इम्बैलेंस हो रही है। क्या हो रही है? इम्बैलेंस हो रही है। इस टॉपिक को तो बच्चों आप शुरू से पढ़ते आ रहे हो कि ये सब जितना भी इम्पैक्ट जो हो रहा है आजकल, डिफरेंट डिजीजेज आ गई हैं, फिर हम कहेंगे जितना भी पॉल्यूशन हो रहा है, ठीक है, तो ये क्यों हो रहा है? ड्यू टू द हम कहेंगे massive cutting of the forest, massive cutting of the plants, उनको हम जो है काटते ही जा रहे हैं। तो इनको प्रिजर्व करना जो है ह्यूमन लाइफ के लिए कि एक मेंटेनेंस बना रहे, किसके बीच में stability and maintenance of ecological system जो है वो मेंटेन रहे, उसके लिए हमने क्या करना है, इन Forest को क्या करना है, कंजर्व करना है, इनको संभाल के रखना है, ठीक है। तो उसका इफेक्ट क्या होगा कंजर्वेशन, अगर हम उनको संभाल के रखते हैं तो हमारा इकोलॉजिकल जो है बैलेंस जो है वो बना रहेगा, हमारा जो है लाइफ सपोर्ट सिस्टम जो है पानी, हवा, सॉइल, ये भी जो है मेंटेन रहेगी, ठीक है। It preserves the genetic diversity of plants and animal, उनकी जो जेनेटिक डाइवर्सिटी है वो भी मेंटेन रहेगी, ठीक है। उसमें जो हमारे प्लांट्स हैं, चाहे चाहे वो एनिमल्स हैं, वो जो है एक्सटिंक्ट नहीं होंगे, एंडेंजर्ड नहीं होंगे अगर हम इनको कंजर्व करके रखेंगे Forest को, ठीक है। और उसके अलावा जो स्पीसीज हैं, ग्रोथ जो it helps in the better species growth and breeding. अगर प्लांट्स हैं कोई, तो अगर प्लांट्स को हम, पेड़ों को हम नहीं काटते हैं, तो एक पर्टिकुलर एक वैरायटी है प्लांट्स पर, उनको नहीं काटते तो उनकी स्पीसी जो है वो ग्रो करती रहेगी, उनको ब्रीड होती रहेगी, वो ख़त्म नहीं होगी, ठीक है। फिर उसके इस तरह और हम कहेंगे कि एक एक्वेटिक जो है बायोडाइवर्सिटी है वो भी मेंटेन रहेगी। उसमें हमारी एक्वेटिक बायोडाइवर्सिटी में क्या आ गई, हमारी फिश फिशरीज जो हैं वो भी जो है मेंटेन रहेंगी, ठीक है। तो हम कहेंगे कि हमें जो है ये सारे इफेक्ट किसके हैं और हम अपने Forest को क्या करके रखते हैं, कंजर्व करके रखते हैं, उनको बचा के रखते हैं। तो इनका कंजर्वेशन जो है Forest का बहुत ही ज़रूरी है हमारी लाइफ में, ठीक है। अब आपको ये भी समझ आ गया।
अब हम देखेंगे कि जो है अगर हमने Forest को डिस्कस किया है तो Forest कितनी तरीके के, जो मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि हमारा जो टॉपिक है, टॉपिक का नाम ही है forest and Wildlife. Forest तो आपको समझ आएगी, Forest लगा mean there are different type of the forest के पाए जाते हैं और उनके जो आ, किस तरह के Forest पाए जाएंगे वो किस पे डिपेंड करता है, टेम्परेचर पर, रेनफॉल पर, सनलाइट पर, सॉइल पर, height above the sea level, इन चीज़ों पे वो डिपेंड करता है। तो हमारे डिफरेंट टाइप ऑफ वेजिटेशन जो है Forest हैं वो हैं tropical evergreen forest, tropical deciduous forest, thorny forest, mangrove forest, mountain vegetation. अब ट्रॉपिकल एवरग्रीन जो Forest है वो जो है आप जैसे कि नाम से ही है, देर एवरग्रीन, उनके पत्ते कभी झड़ते ही हैं, वो एवरग्रीन रहते हैं और उनके जो हम कहेंगे उनकी जो है ग्रोथ के लिए जो रेनफॉल है वो रेनफॉल उनकी ग्रोथ के लिए हम कहेंगे रिसीविंग the rainfall उन एरियाज में है जहाँ पे डेंस Forest होते हैं और जहाँ की रेनफॉल जो है 200 सेंटीमीटर्स एंड अबव होती है, ठीक है। तो वो हमारे आगे हम कहेंगे ट्रॉपिकल एवरग्रीन Forest. अब आगे सेकंड हमारे ट्रॉपिकल डेसिडिशियस Forest, ये जो है इनको हम मानसून कहेंगे Forest भी बोलते हैं और ये वहाँ पर पाए जाते हैं जहाँ की एनुअल रेनफॉल जो है 100 टू 200 सेंटीमीटर्स होती है। और जो पहले जो मैंने डिस्कस किए ट्रॉपिकल एवरग्रीन Forest, उनका टेम्परेचर जो है, टेम्परेचर जो है उनको खूब चाहिए क्योंकि वो एवरग्रीन है, उनको बारिश भी ज़्यादा चाहिए, टेम्परेचर भी ज़्यादा चाहिए, ठीक है ना। यहाँ पर उनको रेनफॉल चाहिए 100 टू 200 सेंटीमीटर्स। जो पहले Forest में डिस्कस किए ट्रॉपिकल एवरग्रीन Forest, उनको जो है हम कहेंगे सनरेज जो है वो एकदम वर्टिकल होनी चाहिए, ठीक है, हमको खूब उनको टेम्परेचर चाहिए, ठीक है। Then these forest are, हम कहेंगे इनको कॉमर्शियली ट्रॉपिकल डेसिडिशियस Forest को इनको कॉमर्शियली बहुत ज़्यादा मोस्टली इनको एक्सप्लॉइट किया जाता है, खास करके एग्रीकल्चर के लिए इनको क्लियर किया जाता है और इनमें जो है ग्रेजिंग हो गया, कटिंग वगैरह ये सब जो है आ, पाई जाती है, ठीक है। तो ये आगे हमारे ट्रॉपिकल डेसिडिशियस Forest या हम कहेंगे हम इनको हम Forest ऑफ मानसून रीजन भी बोलते हैं। फिर आगे थोनी Forest जो है कांटेदार पौधे जो हैं, तो इनमें जो है इतनी हम कहेंगे इतनी रेनफॉल जो है, जो एनुअल रेनफॉल है वो इतनी ज़्यादा नहीं चाहिए, ठीक है। और इनकी जो वेजिटेशन है कांटेदार जो है पेड़ जो है इसमें पाए, जैसे किक्कर वगैरह हो गए, ये से पेड़ यहाँ पर इन Forest की बुशेस हो गई, कांटेदार पेड़ हो गए, ये इनकी निशानी होती है। निशानी मीन्स कि इस तरह की वेजिटेशन यहाँ पर पाई जाती है। फिर आगे हमारे मैंग्रोव Forest जो है, तो मैंग्रोव Forest जो हैं ये डेल्टा रीजन के Forest होते हैं और उनको टाइडल Forest भी कहा जाता है, ठीक है ना। और ये वहीं पर मिलते हैं जहाँ पर डेल्टास बनते हैं, फ्रिंजेस ऑफ द डेल्टास, ठीक है। और इनके इंपॉर्टेंट ट्रीज जो हैं वो है जैसे सुंदरी ट्री हो गया, ये इनका एक one of the important tree है। और जो सुंदरबन का डेल्टा जो बनता है यहाँ पर ये पाए जाते हैं डेल्टा रीजन्स में, जहाँ पे डेल्टाज बनते हैं, जैसे गंगा डेल्टा है, the delta regions of Ganga, Brahmaputra, Kaveri, Krishna, Mahanadi, south की जो रिवर्स हैं जहाँ जो डेल्टा फॉर्म करती हैं वहाँ पर ये Forest पाए जाते हैं, मैंग्रोव Forest. ठीक है, माउंटेन वेजिटेशन, माउंटेन वेजिटेशन वाले जो प्लांट्स हैं वो कहाँ पर मिलेंगे, जहाँ पर क्या होगा कि टेम्परेचर जो है ऑब्वियसली टेम्परेचर कम होगा और कोनिकल वेजिटेशन इनकी होती है। ठीक है ना, कोनिकल जो, जो पेड़ होते हैं वो वहाँ पर पाया जाता है, कहाँ पर, माउंटेन वेजिटेशन में। ठीक है, और हाँ, तो ये हमारे हो गए डिफरेंट तरह के हमारे जो हैं Forest हो गए। तो इंडिया में तकरीबन जो है Forest जो है वो हमारे हैं, जो नॉर्थ हमारा टॉप मोस्ट नॉर्थ रीजन है, जैसे हमारा जे एंड के रीजन भी है, कश्मीर रीजन है, तो वहाँ पर ये माउंटेन वेजिटेशन मिलती है। अदरवाइज तकरीबन जो ऑल ओवर इंडिया जो स्प्रेड है वो है हमारे इंडिया में ट्रॉपिकल डेसिडिशियस Forest, जिनको हम कहेंगे मानसून रीजन जो है, forest of the monsoon region, यही ज़्यादा जो है पाए जाते हैं। ठीक है, थॉर्नी Forest हो गए, जैसे राजस्थान का एरिया है, कुछ डेजर्ट एरियाज हैं, वहाँ पर थॉर्नी Forest पाए जाएंगे। मैंग्रोव Forest इंडिया में कहाँ पाए जाएंगे, जहाँ पर डेल्टाज बनते हैं, इन the delta कहेंगे mainly found in the delta regions of Ganga, Brahmaputra, Kaveri, Krishna, Mahanadi rivers, वहाँ पर ये है मैंग्रोव Forest पाए जाते हैं। ठीक है, तो बच्चों आज के लिए इतना ही काफ़ी है। ठीक है, तो नेक्स्ट जो थोड़ा सा बच गया हमारा चैप्टर उसको हम नेक्स्ट टाइम डिस्कस कर लेंगे। इसमें से जो भी आपको क्वेश्चंस जो मैंने आपको समझाया है उसमें से जो भी क्वेश्चंस पॉसिबल होंगे वो मैं डाल भी दूंगी और आपने भी उनको पढ़ना है, पढ़ के क्वेश्चन आंसर सॉल्व करने हैं। ठीक है बच्चों, ओके। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम geography का लेसन नंबर फाइव स्टार्ट करेंगे, Forest एंड।